हेलो फ्रेंड्स, व्हाट्सअप। आज हम लोग मॉडर्न हिस्ट्री में भारतीय प्रतिक्रिया में जनजातीय विद्रोह का अध्ययन करेंगे। इससे पहले हम लोगों ने भारत में यूरोपियों के आगमन से लेकर के भारत में ब्रिटिश द्वारा प्रभावित जो सामाजिक सांस्कृतिक नीतियों तक की चर्चा हम लोगों ने पिछले वीडियो में कर ली है। उन सभी वीडियो को देखने के लिए आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में जाकर के लिंक क्लिक करके उसे देख सकते हैं। तो भारतीय प्रतिक्रिया में अगर चर्चा करें तो जनजातीय विद्रोह की, उसके बाद किसान विद्रोह और अठारह सौ सत्तावन विद्रोह, ये तीनों चीज़ें हम देखेंगे। लेकिन आज के वीडियो में हम देखेंगे जनजातीय विद्रोह। जनजातीय विद्रोह में हम देखेंगे सबसे पहला इसका कारण का क्या था, क्यों जो है जनजातीय विद्रोह हो गए हैं, उसके पीछे सामाजिक सांस्कृतिक जो नीतियां अपनाई जाती हैं या फिर ब्रिटिश प्रशासनिक नीति है या आर्थिक नीति है जिसकी वजह से जो है सामाजिक विद्रोह, जनजातीय विद्रोह हो गए हैं, उन सभी की चर्चा हम इसमें करेंगे। उसके बाद हम देखेंगे असफलता के कारण, क्यों जो है ये असफल हो रहे हैं जनजातीय विद्रोह। क्या ये आर्थिक रूप से कमजोर थे या फिर क्षेत्रीय था आंदोलन, या फिर क्षेत्रीय नेतृत्व करने वाला नेता हुआ करता था, या फिर जो है इनकी जो हथियारों, आधुनिक हथियारों से लैस नहीं थे, या फिर इनका कोई ग्रुप एक बड़ा क्षेत्र में प्रभावित करने वाला समूह नहीं तैयार हुआ था। तो इस तरीके से हम सभी देखेंगे कि असफलता के पीछे क्या-क्या कारण थे। अब इसके स्वरूप की चर्चा करेंगे तो स्वरूप में देखेंगे तो हम इसके सभी जितने भी स्वरूप हैं उन सभी की चर्चा इसमें जनजातीय विद्रोहों की करेंगे। कुछ प्रमुख विद्रोह भी होते हैं, उन प्रमुख विद्रोहों की भी चर्चा हम इसमें करेंगे। तो सबसे पहले आइए देखते हैं कि जनजातीय विद्रोह के कारण क्या-क्या थे। सबसे पहला आर्थिक कारण हम देखेंगे, जिसमें ब्रिटिश द्वारा जो अपनाई गई थी भू राजस्व नीति। भू राजस्व नीति पिछले वीडियो में हम लोगों ने सभी चर्चा कर ली है, जिसमें हम लोगों ने बताई देखा था कि स्थायी बंदोबस्त अपनाया जाता है, फिर उसके बाद रैयतवाड़ी है, फिर महालवाड़ी, इन तीनों की चर्चा हम लोगों ने कर ली है। तो ब्रिटिश भू राजस्व नीति ने ग्रामीण अर्थव्यवस्था में जमींदारों और महाजनों का प्रभुत्व बढ़ा दिया था, उनका प्रभाव ज़्यादा संपन्न बना दिया था, उनको प्रभावित कर दिया था। तो उनको अधिकार संपन्न जब बना दिया गया, उसकी वजह से जो जनजाति थे वो अपनी ही भूमि से बेदखल किए जाने लग गए। जब बेदखल किए जाने लग जाते हैं, फिर उसके बाद उनके मन में असंतोष उत्पन्न होता है, जिसकी वजह से विद्रोह होते हैं। तो ये एक प्रमुख कारण है ब्रिटिश भू राजस्व नीति। दूसरी अगर हम चर्चा करें तो ब्रिटिश द्वारा जो वन नीति लाई गई थी उसकी वजह से भी जो है जनजातियों के मन में विद्रोह उत्पन्न होता है, असंतोष की भावना पनपने लग जाती है। वो किस तरीके से वन नीति ने वनों को सरकारी संपत्ति घोषित कर दिया, उसके बाद जब सरकारी संपत्ति हो जाएंगे, इसकी वजह से फिर जनजातियों को जो जंगल से परंपरागत अधिकार जो उनका था वो समाप्त हो जाता है, और जब समाप्त हो जाता है तो फिर जो है वो विद्रोह करने लग जाते हैं। तीसरा अगर हम चर्चा करें तो ब्रिटिश द्वारा जो लाया गया था एक कानून, टैक्स लेने की बारी जो, जो कर के दायरे में वो लोग भी ला दिए जाते हैं। और फिर वही जब जो है ये लोग जनजातीय लोग अपने वहीं जहाँ जंगल में रह रहे हैं वहाँ पे मदिरा का उत्पादन कर रहे थे, फिर वहाँ ताड़ जो है उत्पन्न उत्पादन करते हैं। फिर उसके बाद जो है हम देख रहे हैं वहीं पे जब वहाँ से सूखी लकड़ियाँ ले आकर के वो लोग शहर में बेचते थे। उसके बाद जो है वहाँ पे हम देख रहे हैं कि शहद मधु जो है उसको निचोड़ करके फिर उसका जो है शहर में ला करके बेचते थे, उनको अनाज मिलता था, उनकी जीविका परंपरागत तौर पे ये चल रही थी चीज़ें। तो इन सब चीज़ों की वजह से जब टैक्स के दायरे में ले आया जाता है तो उसमें मदिरा निर्माण पर भी उस पर टैक्स लगा दिया गया, जो कि उनका परंपरागत अधिकार हुआ करता था। ब्रिटिश हस्तक्षेप के विरुद्ध इसीलिए आदिवासियों के मन में असंतोष उत्पन्न होता है और इसकी वजह से विद्रोह होते हैं। तो ये चार मतलब अगर देखा जाए ब्रिटिश भू राजस्व नीति के से लेकर के ये वन नीति और इन सब चीज़ों को, कानूनों को लेकर के देखा जाए तो ये आर्थिक कारण हो गए। अब हम देखें प्रशासनिक कारण क्या क्या थे, किसकी कौन से ऐसे प्रशासनिक नीतियाँ लाई गई जो उनको प्रभावित ज़्यादा करती हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जब कानूनों का विस्तार किया जाने लगा ब्रिटिश द्वारा तो वो जनजातीय क्षेत्रों में भी होने लग जाता है। ठीक है, जब जनजातीय क्षेत्रों में होगा तो उससे वो लोग भी प्रभावित होंगे। इसी क्रम में हम देखते हैं जब वहाँ पे प्रशासनिक नीतियाँ जब लाई जा रही हैं, जिसमें पुलिस व्यवस्था हम लोगों ने अध्ययन किया, पुलिस, सैन्य, ये सब जो है छावनी कंपनी के कानून लागू किए गए, तो आदिवासियों के स्वतंत्र जीवन में हस्तक्षेप होना उत्पन्न हो गया। जब उनकी पहचान जब खोने लग जाएगी, उनकी पहचान पर चोट होगी, इससे भी उनके मन में असंतोष उत्पन्न होने लग जाता है। जब असंतोष होगा तो फिर वो फिर वो विद्रोह करेंगे। अब हम तीसरा मुख्य कारण देखें कि सामाजिक सांस्कृतिक कारण भी एक प्रमुख भूमिका निभाया उनके असंतोष उत्पन्न करने में। अब वो किस तरीके से कर रहा है कि जब वो लोग यानी कि ब्रिटिश अपने जो है साम्राज्य का विस्तार कर रहे थे, उसी समय कुछ धर्म प्रचारक आ जाते हैं और धर्मांतरण करना वो प्रारंभ कर देते हैं। और जब धर्मांतरण पर बल दिया जाने लग गया तो जिसकी वजह से जनजातियों में अपनी जो परंपरागत जो उनकी देवी देवताओं की पूजा किया जाता था या फिर जो है उनकी क्षेत्रीय या फिर उनके वृक्ष वृक्षों की पूजा करते थे, तो इससे उनके मन में असंतोष उत्पन्न होने लग गया। उनके कुल देवता कुल देवी की अवहेलना की जाने लग गई, जिससे जो है उनके मन में असंतोष उत्पन्न होता है, जिसकी वजह से भी जो है हम देखते हैं कि उन विद्रोह उत्पन्न होते हैं। वहीं पे हम देख रहे हैं एक जनजाति हुआ करती थी खोड़ जनजाति, उसका एक प्रमुख कार्य था नरबलि को, नरबलि, ठीक है, नरबलि देना या देवी देवताओं को चढ़ाया जाता था, तो उसको रोकने का प्रयास किया गया था। प्रयास जब किया जाता है तो अपने रीति रिवाज में हस्तक्षेप मान करके उसका विरोध करना ये जनजाति स्टार्ट कर देते हैं। उसमें एक जनजाति हुआ करती थी खोड़ जनजाति, जो इसका विद्रोह करती है।
तो इस तरीके से हमने तीनों मुख्य कारण देख लिए। तीनों में जो उसके जैसे आर्थिक नीतियों में क्या क्या जिसकी वजह से क्या कौन कौन से ऐसी नीतियाँ लाई गई थी जिसकी वजह से जो है जनजातियों के विद्रोह हो गए थे, उसके बाद प्रशासनिक, उसके बाद ये सामाजिक और सांस्कृतिक, ठीक है। उसके बाद हम देखें कि ब्रिटिश कंपनी ने जनजातियों को जबरन मजदूरी के लिए भी बाध्य कर दिया था कि अब वो मजदूरी करने के लिए जैसे सड़कों का निर्माण किया जा रहा था, रेलवे लाइन का निर्माण किया जा रहा था, उसके बाद बागानों में खेती के लिए जैसे कई कार्य उनको बंधुआ मजदूर के तौर पे उनका प्रयोग किया जाने लग गया, जिसकी वजह से भी उनके मन में असंतोष उत्पन्न होने लग जाता है। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि आदिवासी सामूहिक संपत्ति की अवधारणा एक हुआ करती थी, जिसमें जो है खुंटक टट्टी उसको कहते थे, में विश्वास करते थे वो लोग आदिवासी, और ब्रिटिश नीतियों ने इस अवधारणा पर चोट की, जिससे जो है विद्रोह हमें देखने को मिलता है। तो ये सब चीज़ें जिसकी वजह से मुख्य कारण थे जिसकी वजह से जो है उनके मन में विद्रोह की भावना उत्पन्न होती है। अब अगर इसके असफलता के पीछे हम देखें कारण क्या क्या थे, तो उसमें हम देखते हैं कि जनजातियों ने इससे पहले तो कोई योजना नहीं बनाई थी, कोई उनकी पूर्व योजना नहीं हुआ करती थी जिसकी वजह से वो विद्रोह कर रहे थे। बस केवल उनके मन में आया, दो चार लोग जो कुनबे के लोग होते थे तो वो लोग इकट्ठे हो जाते थे और उसका विरोध करने लग जाते थे, जिसकी वजह से उनको पूर्ण सहयोग भी नहीं मिलेगा। ठीक है, जब पूर्व योजना नहीं है तो पूर्ण पूरी तरीके से सभी लोग इकट्ठे भी नहीं होते थे, उनको समझ में नहीं आता, तो जब पूर्ण सहयोग नहीं मिलेगा। उसके बाद भिन्न भिन्न जनजातियों जैसे संथाल, कोल, मुंडा आदि ने अलग अलग सभी लोग मिलकर के विरोध करते हैं, जिससे ब्रिटिश को इन्हें दबाने में आसानी हो जाती थी, वो लोग आसानी से दबा देते थे इसे। फिर हम देखते हैं कि आदिवासी जो है वो तीर कमान से लैस थे, वहीं पे ब्रिटिश जो थे वो आधुनिक हथियारों से लैस हुआ करते थे, जिससे जो है उन्हें इनका विद्रोह दबाने में आसानी हो जाती थी। फिर तीसरा अगर देखें तो आदिवासियों का अंधविश्वास में ज़्यादा विश्वास हुआ करता था, अंधविश्वासी ये लोग ज़्यादा थे, इसीलिए ये लोग अपने देवी देवताओं की पूजा करने लग जाते थे कि अब हमारे कुल देवता आएंगे और इनको जो है आ, मतलब इनको पराजित करेंगे या फिर इनको हराएंगे और हमें जो है यहाँ पे। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि आदिवासियों के मन में अंधविश्वास भी था और इस इनका मानना था कि वे चमत्कारिक शक्तियों से ब्रिटिश को पराजित कर देंगे, किंतु ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। अब इसके स्वरूप की चर्चा करें तो इन विद्रोहों का स्वरूप स्थानीय दिखाई पड़ता है। वस्तुतः मुद्दे और वह नेतृत्वकर्ता दोनों स्थानीय थे, तो स्थानीय तौर पे होने की वजह से भी जो है ये ज़्यादा बड़े क्षेत्र में नहीं फैल पाता है। तो जो ज़्यादा बड़े क्षेत्र में नहीं फैल पाएगा तो फिर ये भी जो है एक तरीके से दबाने में आसानी हो जाएगी। तो इसके स्वरूप में सबसे पहला यही कारण है कि स्थानीय था ये, ठीक है। दूसरा अगर चर्चा करें कि ये मसीहावादी स्वरूप से युक्त थे, अर्थात चमत्कारिक शक्तियों का अटूट विश्वास रखते थे चमत्कारिक शक्तियों पर, ठीक है। इससे पहले भी हम लोगों ने चर्चा कर ही ली है। तीसरा अगर देखें कि इन्होंने सामाजिक आर्थिक व्यवस्था का कोई ठोस विकल्प प्रस्तुत नहीं किया था, इसलिए ये विद्रोह की श्रेणी में आते थे।
ठीक है, अगर चौथा देखें तो ये हिंसक स्वरूप से युक्त थे। ठीक है, तो ये चारों प्रमुख स्वरूपों को हम लोगों ने देख लिया। अब हम देखें कुछ प्रमुख विद्रोह क्या क्या थे। उसमें हम देखते हैं कि सबसे पहला था खासी का विद्रोह। ठीक है, खासी का विद्रोह, कोल विद्रोह और फिर संथाल विद्रोह। खासी का विद्रोह देखते हैं तो 1830 से 33 ईस्वी में हमें दिखाई देता है। उत्तर पूर्व में ये होता है। ठीक है, उत्तर पूर्व में खासी विद्रोह। उसके बाद हम देखते हैं कि ये जो है तीरथ सिंह इसका नेतृत्व करता है खासी विद्रोह का 1830-33 में जो हो रहा है। कोल विद्रोह की चर्चा करें तो 1831 ईस्वी में हो रहा है, ये छोटा नागपुर में होता है और इसकी जो नेतृत्व करता है वो है सुरगा राय और बुद्धो भगत। फिर संथाल विद्रोह देखें तो 1855 से छप्पन ईस्वी में हो रहा है, ये झारखंड में होता है और इसमें हम जो नेतृत्व करता है उनकी चर्चा करें तो सिद्धू कान्हू चांद भैरव फूलो झानो। ठीक है, सिद्धू कान्हू चांद भैरव फूलो झानो। तो इसको देख लीजिएगा क्योंकि ये सन भी पूछा जाता है और कभी-कभी नेतृत्वकर्ता भी पूछे जाते हैं कि किस नेतृत्वकर्ता का किस विद्रोह के साथ संबंध भी है। ठीक है, तो इसको ध्यान से देख लीजिएगा। फिर हम देखें आगे चर्चा करें तो यहाँ संपत्ति संथाल विद्रोह में जो है यहाँ संपत्ति अधिकारों को लेकर के संघर्ष होता है। वस्तुतः जब जमींदार संथालों को जमीन से बेदखल करने लग गए थे तो संथालों में सबसे पहले स्थानीय ब्रिटिश कमिश्नर के समक्ष अपनी समस्याएं रखी जाती हैं, परंतु समाधान नहीं हो पाता। जब समाधान नहीं होगा तो निराश हो जाएंगे, निराश जब हो जाएंगे तो स्वयं कार्यवाही करने का फैसला कर देते हैं और उसके बाद विद्रोह हो जाता है। ये संथाल का विद्रोह उसी में प्रसिद्ध है। अंततः सरकार ने एक नए नियम के तहत इसे पृथक क्षेत्र के रूप में मान्यता दे दी और संथालों को उनकी भूमि से जबरन बेदखल करने से रोका था। ठीक है, अब हम अगले विद्रोह की चर्चा करें तो उसमें जलियाग्राम का विद्रोह आता है। ये बीसवीं सदी में होगा है और ये मणिपुर और नागालैंड में होगा है। वहाँ एक रानी हुआ करती थी, रानी गोंडलियू, जो कि अभी वर्तमान में उनको उनके नाम से एक जो है पुरस्कार भी देने की घोषणा की गई है। तो ये थोड़ा सा एक इम्पॉर्टेंट भी है, कई बार से एग्जाम में ये पूछा भी जा रहा है, तो उसको आइए हम देखते हैं। तो अंग्रेजों ने यहाँ पे भूमि कर के लिए जनजातियों को बाध्य कर दिया था। तो भूमि कर देने जाने की दिए जाने की बात जब की जाती है तो वहाँ पे संघर्ष शुरू होता है। बीसवीं सदी में जैदोनांग एक जैदोनांग के नेतृत्व में एक वहाँ के नेतृत्व करता है जैदोनांग, जैदोनांग के नेतृत्व में आंदोलन चलाया जाने लगता है। इससे युवकों का एक संगठन तो बन जाता है और आतंकी गतिविधियों के माध्यम से ब्रिटिश को बाहर निकालने का प्रयास किया जाने लग जाता है। 1930 ईस्वी में उनको पकड़ लिया गया। किसको? जैदोनांग को पकड़ लिया गया और फांसी दे दी जाती है। जब इनकी मृत्यु हो जाती है उसके बाद में गोंडिल्यू के नेतृत्व में नेतृत्व संभाला जाता है और उसके बाद ये गांधीवादी पद्धति से के माध्यम से आंदोलन चलाना स्टार्ट कर देती हैं। यह एक नागा जनजाति की महिला थी, ठीक है, कौन? गोंडिल्यू। 1932 में इन्हें ब्रिटिश सरकार ने गिरफ्तार कर लिया और आज़ादी के बाद इनको मुक्त किया थे। 1932 से 1947 के बाद इनको मुक्त किया जा रहा है, यानी कि लगभग पंद्रह सोलह वर्ष तक ये जेल में ही पड़ी रहती हैं, कैद की रहती की जाती हैं। वहीं पर जब जवाहरलाल नेहरू इनसे मिलते हैं और इनको फिर रानी की रानी का नाम देते हैं, रानी का पद देते हैं, फिर तभी से ये रानी गोंडिल्यू के नाम से फेमस होती हैं, प्रसिद्ध होती हैं। ठीक है, अब हम आगे देखें, मुंडा विद्रोह होता है जिसे उतगन विद्रोह के नाम से भी जानते हैं। ये 1899 ईस्वी में हो रहा है मुंडा विद्रोह। ये मुंडा विद्रोह सामाजिक, धार्मिक और राजनीतिक स्वरूप से युक्त था। ठीक है, सामाजिक, धार्मिक और राजनीतिक स्वरूप से युक्त था। इसका लक्ष्य क्या था? शोषण मुक्त समाज की स्थापना करना, कर्मकांडों से हट करके एकेश्वरवाद की स्थापना करना, ब्रिटिश करों को न दे करके एक मुंडा राज्य की स्थापना करना। ठीक है, ब्रिटिश कर को वहाँ उनको जो ब्रिटिश द्वारा लागू किए गए टैक्स थे अब उसको नहीं दिया जाएगा और मुंडा साम्राज्य की स्थापना की जाएगी, मुंडा राज्य की स्थापना की जाएगी। ये जो है इनका एक विषय हुआ करता था जिसमें हम देखें इसके नेतृत्व करता थे जो वो थे बिरसा मुंडा। बिरसा मुंडा ने अपने राजनीतिक कार्यक्रम का मुखिया दोनका मुंडा को बनाया था और इस राजनीतिक कार्यक्रम में शामिल जो लोग थे, शामिल बिंदु थे, उसमें हम अगर चर्चा करें तो इसमें चार मुख्य शामिल बिंदु हैं। सबसे पहला है सरकारी नियमों एवं सरकारी कर्मचारियों की अवहेलना की जाएगी। ठीक है, मालगुजारी जो वहाँ से वसूली जाती थी अब मालगुजारी पर नहीं दिया जाएगा, मालगुजारी पर रोक लगाई जाएगी। तीसरा अगर चर्चा करें तो जमीन पर रैयतों का कब्जा स्थापित करना। ठीक है, अब चौथा अगर चर्चा करें सशस्त्र विद्रोह की योजना बनाई गई थी बिरसा मुंडा के द्वारा, जिसके बिरसा मुंडा और दोनका मुंडा। ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं पांचवा, ब्रिटिश सत्ता को चुनौती देते हुए मुंडा राज्य की स्थापना करना भी इनका एक मुख्य बिंदु था। तो ये पांचों हम लोगों ने देख लिया। बिरसा मुंडा स्वयं को चमत्कारिक शक्तियों से युक्त मानते थे। ठीक है, इनका दावा था कि उन्हें परमेश्वर के दर्शन हुए हैं और उनके पास लोगों को निरोग करने की चमत्कारिक शक्ति है। बिरसा मुंडा मिशनरी शिक्षा से युक्त थे। 1900 ईस्वी में ब्रिटिश ने इस विद्रोह का दमन कर दिया और फिर जेल में बीमारी से ही बिरसा मुंडा की मृत्यु हो जाती है। तो आज हम लोगों ने यहाँ पे जनजातीय विद्रोह देख लिया है। इसके बाद हम लोग किसान विद्रोह देखेंगे और उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम लोग अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह देखेंगे। तो इसको यहीं समाप्त करते हैं। Thank you.